हमारे नेताजी नीतियों से अपने भटक गए हैं। 2022 में भी फिर वही कहानी दोहराई गई कि जहां कार्यकर्ता है उनको वहां टिकट नहीं मिलता है, जहां कार्यकर्ता नहीं है तहां का टिकट लेते हैं। और जब लड़का हार जाता है तो अपने गठबंधन के पार्टी पर दबाव बनाने लगते हैं कि हमारे लड़के को एमएलसी बनाइए। और जब ये संभव नहीं होता तो उससे आप गठबंधन तोड़ लेते हैं और उस पर तरह तरह के आरोप लगाते हैं, बड़े आरोप लगाते हैं, अनसंसदीय और मर्यादित भाषाओं का प्रयोग करते हैं।
सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के प्रमुख ओम प्रकाश राजभर के पार्टी से लगातार कार्यकर्ताओं का, पदाधिकारियों का इस्तीफा जारी है। इसी क्रम में देवरिया के अभयनंदन बर्नवाल, जो पार्टी में प्रदेश महासचिव थे, आज उन्होंने रिजाइन कर दिया है। उनसे बात करते हैं कि आखिर में क्या स्थिति आ गई कि उन्होंने रिजाइन किया है। तो बताइए अभयनंदन जी, क्या वजह रही है कि आप रिजाइन कर रहे हैं पार्टी से?
आप लोगों को धन्यवाद। हमारे नेताजी नीतियों से अपने भटक गए हैं। पार्टी की जो गाइडलाइन थी, जो व्यवस्था था, उससे बिल्कुल भटक गए हैं। जब वो गठबंधन अपना गठन किए पार्टी का, तो कहे कि ना हम चुनाव लड़ेंगे ना हमारे परिवार का कोई चुनाव लड़ेगा। लेकिन आज स्थितियां ये बन गई हैं कि पाँच साल कार्यकर्ता मेहनत करता है, फील्ड तैयार करता है, और वो अभी घूम घूम कहते हैं कि जब लड़ेगा तो हमारा कार्यकर्ता ही लड़ेगा, दूसरा कोई नहीं लड़ेगा। जब चुनाव नजदीक आता है तो कार्यकर्ताओं के सहयोग से और अपने समाज के सहयोग से बड़ी मीटिंग कर लेते हैं। जब मीटिंग सफल हो जाती है, सभा सफल हो जाता है, तो उसके दम पर वे बड़े दलों से समझौता करते हैं। और जब समझौता उनका हो जाता है तो वह सीट वहां लेते हैं जहां पार्टी का ना कोई जनाधार है ना कोई नेता है। जहां जहां कार्यकर्ताओं ने तैयार किया है वहां वह टिकट लेने का काम नहीं करते हैं और उन जगहों पर टिकट ले लेते हैं जहां कोई पार्टी का कार्यकर्ता नहीं है। तो उस टिकट को रिटायर्ड बड़े अधिकारियों को और उन नेताओं को जो दूसरे दलों से टिकट से वंचित हैं, उनसे मोटी रकम लेकर के टिकट बेचने का काम करते हैं और कार्यकर्ताओं को अपमानित करते हैं।
आपको क्यों इस्तीफा देना पड़ा? आपकी क्या जरूरत पड़ी और आप भी क्या टिकट की मांग कर रहे थे या विधानसभा चुनाव लड़े हैं आप?
हम 2012 विधानसभा का चुनाव लड़े थे और तब से लगातार फील्ड में हैं हम। हर बार 2017 में बीजेपी से समझौता हुआ, तब भी कहते रहे कि नहीं कार्यकर्ता ही हमारा चुनाव लड़ेगा, लेकिन टिकट नहीं लिए, टिकट उन जगहों पर लिए जहां कार्यकर्ता नहीं था। और उसके बाद कहे कि नहीं ये तो हमको मिला नहीं, मिलेगा तो फिर हमारा कार्यकर्ता ही लड़ेगा। तो हम लोगों ने विश्वास किया, पुनः पाँच साल मेहनत किया और 2022 में भी फिर वही कहानी दोहराई गई कि जहां कार्यकर्ता है उनको वहां टिकट नहीं मिलता है, जहां कार्यकर्ता नहीं है तहां का टिकट लेते हैं और बड़े नेताओं को जो टिकट से वंचित हैं उनको और रिटायर्ड बड़े अधिकारियों को टिकट बेच करके मोटी रकम कमाने का काम करते हैं और अपने लड़ते हैं, अपने लड़के को लड़ाते हैं।
ये बताइए कि समाजवादी पार्टी से बहुत अच्छा उनका कोलैबोरेशन था, 2022 में मिलकर चुनाव लड़े, लेकिन फिर उनसे उनके रिश्ते खराब होते जा रहे हैं और भाजपा से जो अगर देखा जाए तो मुख्यमंत्री से भी उन्होंने लगा अभी मुलाकात की है हाल ही में, तो इसको क्या आप मानते हैं इसको?
कह तो रहे हैं, जब टिकट लेकर के समझौता करके अपने लड़ते हैं, अपने लड़के को लड़ाते हैं, अपने तो चुनाव कार्यकर्ताओं के सहयोग से जीत जाते हैं, लेकिन लड़का हार जाता है। और जब लड़का हार जाता है तो अपने गठबंधन के पार्टी पर दबाव बनाने लगते हैं कि हमारे लड़के को एमएलसी बनाइए। और जब ये संभव नहीं होता तो उससे आप गठबंधन तोड़ लेते हैं और उस पर तरह तरह के आरोप लगाते हैं, बड़े आरोप लगाते हैं, अनसंसदीय और मर्यादित भाषाओं का प्रयोग करते हैं, जिसके वजह से जब हम पार्टी का प्रचार प्रसार करने के लिए क्षेत्र में जाते हैं तो हम लोगों को अपमानित होना पड़ता है कि आपका नेता ऐसे बोलता है, ऐसे करता है। और इनका ये लगातार सिलसिला बीजेपी से किए, बीजेपी के बाद बाबू सिंह कुशवाहा के पास गए, बाबू सिंह कुशवाहा के बाद ओवैसी के पास गए, ओवैसी के पास अखिलेश यादव के पास गए, वहां से चुनाव लड़े, जीते, अपने लड़का हार गया, फिर एमएलसी बनाने के लिए दबाव बनाने लगे और लड़का को जब एमएलसी अखिलेश यादव नहीं बनाए तो बड़ा चार्ज लगा करके और उनको नित्य अपमानित करने का कार्य करते हैं।
ये बताइए, सलेमपुर में 2022 का जो विधानसभा चुनाव हुआ था उसमें सुहेल देव पार्टी से प्रत्याशी उन्होंने उतारा था, लेकिन लास्ट मोमेंट में टिकट काट कर जो समाजवादी पार्टी से जो पहले विधायक रहे मनबोध प्रसाद, उनको टिकट दे दिया गया था। क्या ऐसी क्या बात हुई थी ऐसी?
कहते रहे हर जगह की स्थिति यही है। सलेमपुर में शिवचंद कनौजिया वहां तैयारी करता था चुनाव का, लेकिन जब टिकट मिल गया तो शिवचंद कनौजिया को न दे करके वो अपने एक दूसरे कार्यकर्ता को दूसरे जगह से भेजे, तभी कार्यकर्ताओं ने संतोष किया कि चलिए कोई हमारा कार्यकर्ता ही ना आया है। लेकिन एक दिन पर्चा उसका दाखिल कराते हैं हम लोग, एक दिन बाद तुरंत फिर टिकट कट जाता है, मनबोध प्रसाद आ जाते हैं जो भारतीय समाज पार्टी के नेता हैं, तो उनकी मंशा पूरी हो जाती है, वो मनबोध प्रसाद को भेज देते हैं। इसी तरीके से आगे आप चलिए बेलथरा रोड में, वहाँ गोपाल कनौजिया तैयारी कर रहे थे, वहां पर भी उन्होंने गोपाल कनौजिया को टिकट न दे करके एक रिटायर्ड बड़े अफसर को टिकट दिया। तो उनको अपना मोटे रकम से मतलब है, इससे मतलब नहीं है कार्यकर्ता कहाँ जाएगा, चाहे उसकी क्या स्थिति होगी, वो अपमानित होगा कि सम्मानित होगा, इससे कोई उनका लेना देना नहीं है, वो अपनी नीतियों से भटक गए हैं।
बताइए, ये टिकट कितने में बेचते हैं ये?
ये तो उनका मामला है, लेकिन हम लोग अटैची देखते हैं, बड़ी बड़ी अटैचियां आती हैं और जाती हैं।
तब भी आप बरसों रहे हैं उनके पार्टी में शुरुआत दौर से, इतना तो अंदाजा होगा कि कितना पैसे में टिकट बेच रहे हैं वो, कितना लगभग कितने करोड़ में टिकट बेचा जाता है,
अंदाजा का भी एक दिन इसी तरीके से हम देख रहे थे टेलीविजन पर, मऊ का जिलाध्यक्ष कह रहा था कि छह करोड़ में मऊ का टिकट मुख्तार अंसारी के लड़के ने खरीदा है, छह करोड़ में बेदीराम ने खरीदा है, मऊ के जिलाध्यक्ष का बयान है।
कितने पार्टी के कितने और प्रमुख जो पदाधिकारी उन्होंने रिजाइन कर दिया है इस पार्टी से?
हर जिलों में कोई ऐसा जिला नहीं है जो पार्टी के प्रमुख कदावर जो पहले से समर्पित कार्यकर्ता हैं, हर जगह वो अपमानित हो रहे हैं, हर जगह रिजाइन कर रहे हैं, सिलसिला चल रहा है और बहुत तेजी से चल रहा है।
क्या लग रहा है पार्टी खत्म कगार पे है क्या?
पार्टी को खत्म होना ही है। जो कार्यकर्ता थे, रीढ़ की हड्डी थे, जो काम करते थे, वो नहीं रहेंगे, करेगा कौन?
ये थे हमारे साथ प्रदेश महासचिव सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी के, जिन्होंने अब इस्तीफा दे दिया है। काफ़ी इनके अंदर आक्रोश है। पार्टी की जो सुहेल देव पार्टी, जो समाज पार्टी है, उसका जो नीतियाँ थी, टिकट बेचने का आरोप है, टिकट नहीं, अपने मूल कार्यकर्ताओं को टिकट नहीं देने का आरोप है, तमाम इस तरह के आरोप है जिसको लेकर पार्टी के तमाम पदाधिकारी और बड़े नेताओं ने इस्तीफा दिया है और ये इस्तीफा अभी जारी है। राम प्रताप सिंह, देवरिया, UP Tak.